नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Defence Officers Academy के एक और नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। और आज के वीडियो का जो शीर्षक है वो आपको दिख रहा होगा पीछे हमारे। जैसा कि आपको पता है, sainik school का रिजल्ट आने के बाद से ही बड़ी ही उहापोह की स्थिति थी। ये जो ई काउंसलिंग की प्रोसेस है, इसको आखिरकार पूरा कैसे किया जाए। दरअसल इस ई काउंसलिंग की प्रोसेस में दिक्कत ये नहीं थी कि जो आपकी प्रायोरिटीज़ हैं उनको फिल करना नहीं आ रहा है, या साइन इन कैसे करना है, या फिर ओटीपी जनरेशन कैसे करना है, या फिर अदर टेक्निकल जो भी बातें हैं regarding the filling of the form of e counselling. दिक्कत ये आ रही थी कि जो sainik school की वेबसाइट है, जिससे कोई भी एक्सेस कर सकता है अपनी ई काउंसलिंग की भी इस पूरी प्रोसेस को और उसको फिल कर सकता है, यानी कि प्रायोरिटी में कुछ स्कूल्स के नाम रख सकता है। वो जो वेबसाइट है वो लगातार डाउन चल रही थी, उस वेबसाइट पर एक्सेस नहीं हो पा रहा था। और because of that आपने देखा होगा कि जो sainik school है उसने लगातार समय पर ये जो डेट है ई काउंसलिंग की उसको एक्सटेंड किया हुआ था। हम सभी जानते हैं कि ये शुरुआत हो चुकी थी फिफ्टींथ ऑफ मार्च से, लेकिन ये जो रजिस्ट्रेशन एंड चॉइस फिलिंग की लास्ट डेट है जो अब आपको थर्टी फर्स्ट मार्च दिख रही है, इसको नाइनटीन्थ मार्च शुरुआत में रखा गया था। उसके बाद इसे फिर एक्सटेंड किया गया ट्वेंटी फोर्थ ऑफ मार्च तक, और अब जा कर के इसे थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च तक के लिए एक्सटेंड कर दिया गया है। कहने का मतलब यह है कि ई काउंसलिंग की प्रक्रिया में जो भी रजिस्ट्रेशन करना है, अपने choice of Sainik school fill करने हैं, उनको फिल करने की, यानी कि रजिस्ट्रेशन और चॉइसेस को फिल करने की आखिरी डेट अब हो चुकी है थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च रात ग्यारह बजकर पचपन मिनट तक। ये प्रक्रिया हमने पूरी कर लेनी है। तो बहुत सारे पेरेंट्स जो कि चिंता जता रहे थे कि वो इस प्रक्रिया को पूरा नहीं कर पा रहे because of the server breakdown and other technical issues, उनके लिए अब थोड़ी सी राहत की खबर है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, 19 से 24 और 24 से 31 ये जो डेट का एक्सटेंशन है, मेरे हिसाब से this is the last extension of the day. इसके बाद मुझे नहीं लगता है कि अब sainik school इसको फर्दर एक्सटेंड करेगा, क्योंकि थर्टी फर्स्ट मार्च तक अब किसी न किसी तरीके से आपको इस प्रक्रिया को पूरा करना होगा। तो अब जब ये सब कुछ हमारे सामने आ चुका है, इसकी खबर कहाँ से आपको लग सकती है तो देख लीजिए, खुद भी आप इसको वेरीफाई कर सकते हैं। आप sainik school की उसी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएंगे जहां से आप ई काउंसलिंग की प्रक्रिया को फिल करने की कोशिश कर रहे थे, और वहां पर आपको ये पूरा का पूरा नोटिफिकेशन दिख जाएगा, जिसमें मैं आपको पढ़कर बता देता हूँ कौन-कौन सी डिटेल्स हैं। पहली बात है registration and choice filling start date. तो 14 मार्च को रिजल्ट आने के तुरंत बाद पंद्रह मार्च से ये प्रक्रिया शुरू हो चुकी है और कई सारे पेरेंट्स ने ये काम कर भी लिया है। जितनी हमें जानकारी है, हमारे संपर्क में जितने भी पेरेंट्स हैं उन सभी ने ये ई काउंसलिंग की प्रोसेस को फुलफिल कर दिया है। लेकिन फिर भी कुछ हैं जो अभी तक इसको पूरा नहीं कर पाए हैं, तो उनके लिए खबर यही है, registration and choice filling last date is thirty first March. और अब देखिए आगे की जो डेट्स हैं वो भी क्लियर कर दी गई हैं। सीट एलोकेशन result date, यानी कि आप ई काउंसलिंग की प्रोसेस में जब आप एक के बाद एक दस sainik school प्रायोरिटी वाइज भरेंगे और आपके स्कोर के आधार पर आपको कुछ sainik school का अलॉटमेंट किया जाएगा, तो वो जो रिजल्ट है वो आपको 6 अप्रैल को, six April will be the day when you know that the desired Sainik school is allotted to you और नॉट. और उसके बाद फिर राउंड टू और राउंड थ्री की प्रक्रियाएं भी शुरू होने की संभावना है। तो 6 अप्रैल को सभी को पता चल जाएगा कि उन्हें कौन सा sainik school मिला है या कोई sainik school जो वो चाहते थे वो नहीं मिला है, तो फिर आगे क्या करना है। Last date of accept accept allocated school is tenth of April. 6 अप्रैल को रिजल्ट आ जाने के बाद आपको 10 अप्रैल तक ये देख लेना है कि जो भी sainik school आपको मिला हुआ है इस ई काउंसलिंग प्रोसेस के राउंड वन में, आप उस sainik school में एडमिशन चाहते हैं या नहीं, तो टेंथ अप्रैल तक आपने अपना एक्सेप्टेंस बता देना है। मतलब सिक्स्थ को ही बता सकते हैं, सात, आठ, नौ, दस, ये कुछ दिन आपको दिए हुए हैं। और उसके बाद verification of document cum medicals commencement date is fifteenth of April. और उसके बाद आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का काम शुरू हो जाएगा फिफ्टींथ अप्रैल से। और इस तरीके से आपकी जो sainik school admission की प्रक्रिया है वो पूरी तरीके से अब इनिशिएट हो जाएगी। And the last date for documentation and fee submission is twenty seventh April. तो सत्ताईस अप्रैल तक राउंड वन में जो लोग चयनित हुए हैं उनमें से अधिकांश लोग फाइनली अपनी हामी भर देंगे। तो इस तरीके से ये प्रक्रिया अब चलने वाली है। अभी तक अगर आपने ई काउंसलिंग की प्रोसेस में रजिस्ट्रेशन नहीं किया है या किन्हीं वजहों से नहीं कर पाए हैं, तो अब ये लास्ट चांस है। और कैसे ई काउंसलिंग की इस पूरी प्रक्रिया में आपने अपनी चॉइसेस को फिल करना है वो सब कुछ हमने बताया है अपने ही एक वीडियो में, जिसमें आपको मिलेगा एक टाइटल है या थंबनेल पर आप देख सकते हैं ई काउंसलिंग पर आखिरी बात जो हमने की थी। अब वो आखिरी बात थी, लेकिन ये आखिरी बात नहीं हो पाई because of continuous date extension. इससे पहले भी डेट का एक्सटेंशन हुआ था, लेकिन इस वाली जो डेट का एक्सटेंशन हुआ है ये मानता हूँ मैं कि ये फाइनल एक्सटेंशन है और इसलिए इस पर मैं वीडियो भी बना रहा हूँ। और आखिर में जो भी पेरेंट्स, खासतौर पर मैं पेरेंट्स की यहाँ पर बात करूँगा because बच्चे इसको खुद से फिल नहीं करते हैं, तो आखिरी तौर पर मैं बताना चाहता हूँ कि जो भी पेरेंट्स sainik school में ई काउंसलिंग की प्रोसेस में रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं वो सबसे पहले हमारे उस वीडियो को देखें, जहाँ पर आपको यहाँ से भी इसका एक झलक दिख रही होगी। You have to sign in to the Sainik school website और यहाँ पर आपने अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड डालना है, जिसके बाद वो पोर्टल खुल जाएगा जो ई काउंसलिंग वाला है।
रजिस्ट्रेशन नंबर में आपका एप्लीकेशन नंबर ही आएगा, जो कि sainik school एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करते समय आपको एक एप्लीकेशन नंबर मिला था। और पासवर्ड आपने जनरेट करना होता है ओटीपी के थ्रू अपना आपने रजिस्ट्रेशन कैसे करना है वो सब कुछ पीछे के वीडियोस में हमने बताया हुआ है। अभी मैं आपको एक और ख़ास बात बताने के लिए इस वीडियो को यहाँ पर लेकर के आया हूँ। देखिए ये जो मैट्रिक है ना, this school matric is totally for you to fill the e counselling process. यही है जो आपको एक तरीके से गाइड करेगी कि आपने ई काउंसलिंग प्रोसेस को कैसे फिल करना है। और ये मैं थोड़ा सा उदाहरण के तौर पर भी आपको बताऊंगा। देखिए यहाँ पर बहुत सारे स्कूल्स की लिस्ट है, मतलब तमाम यहाँ से लेकर यहाँ तक 19 sainik school हैं और फिर यहाँ से लेकर यहाँ तक आपको टोटल 33 स्कूल्स की पूरी लिस्ट मिल जाती है। ये क्या स्कूल मैट्रिक है ये कई बार मैं आपको एक्सप्लेन कर चुका हूँ, लेकिन अभी आखिरी बार क्योंकि ये डेट एक्सटेंड हुई है और फिर हमें कई सारे फ़ोन्स आते हैं तो उस वजह से मैं इसी वीडियो के माध्यम से उन सारी क्वेरीज को समाधान करने की कोशिश कर रहा हूँ। यहाँ पर आपको देखिए एक के बाद एक सारे सैनिक स्कूल्स की लिस्ट दी गई है और यहाँ पर क्या दिखाया है, देखिए this is the tentative list of vacancies for class sixth. अगर आपका बच्चा क्लास सिक्स्थ में एडमिशन के लिए sainik school में एलिजिबल है या फिर उसने एग्जाम दिया है या वो ई काउंसलिंग की प्रोसेस आपको उसकी फिल करनी है, तो इस स्कूल मैट्रिक का आपको या वैकेंसी मैट्रिक का आपको पूरी तरीके से यूज करना होगा। यहाँ पर बॉयज़ से रिलेटेड डेटा है जो कि अदर स्टेट वाला ये सेक्शन है और होम स्टेट वाला ये सेक्शन है, और यहाँ पर गर्ल्स से रिलेटेड डेटा। इसी तरीके से क्लास नाइन्थ का भी आगे आप देखेंगे स्कूल मैट्रिक आपके सामने रखा जाएगा। This is the class ninth school matric. The same schools, boys, girls, home state, other state, home state, other state for boys and girls. और फिर इसी तरीके से यहाँ पर 33 स्कूल्स की लिस्ट है। तो जो बात मैं आपसे कहना चाहता हूँ, मान लीजिए आपके बच्चा, एक उदाहरण लेकर के मैं चल रहा हूँ, मान लीजिए कि आपका जो बच्चा है वो उत्तराखंड में रिसाइड करने वाला बच्चा है। एक स्टूडेंट का एग्जाम्पल लेते हैं जो कि उत्तराखंड से है, ओके, और उत्तराखंड से इस, इस बच्चे ने क्लास सिक्स्थ के लिए 250 प्लस स्कोर किया हुआ है। मान लेता हूँ मैं 240 से 250 के आसपास उसका स्कोर है या फिर उससे ज़्यादा है। तो ऐसे बच्चे को अपनी जो sainik school की ई काउंसलिंग प्रोसेस है उसको किस तरीके से फिल करना चाहिए उसका एक एग्जाम्पल देता हूँ। बाकी आप सभी भी कमोबेश इसी तरीके से अपने sainik school e counselling को फिल करेंगे। तो आपको वहाँ पर जब भी आप साइन इन करेंगे और अपना पासवर्ड डालेंगे, उसके बाद जो ई काउंसलिंग पोर्टल खुलेगा उसमें प्लस का साइन दिखेगा और एक स्कूल का नाम लिखने के लिए वहाँ पर आएगा। सारे स्कूल्स की लिस्ट इसी तरीके से नाम के तौर पर आपको वहाँ पर दिखेगी। आपको क्लिक करना है स्कूल पे और वो आपकी प्रायोरिटी में पहले, दूसरे, तीसरे, चौथे और इस तरीके से दसवें नंबर तक आते जाएगा। तो कोई उत्तराखंड का बच्चा जिसने 250 प्लस स्कोर किया है sainik school में, उसके लिए सबसे पहली चॉइस तो sainik school घोड़ाखाल ही होगा। इसलिए नहीं कि वो एक अच्छा स्कूल है, इसलिए भी क्योंकि ये उसका होम स्टेट वाला है और मैं अभी कंसीडर कर रहा हूँ, मान लीजिए कि वो बॉय है, तो एक लड़के का sainik school Ghorakhal first priority होना चाहिए। देखिए अब इसमें दो तीन चीज़ें और क्लैरिफाई करनी पड़ेंगी। आपको क्या क्या चीज़ें देखनी है। आपको सबसे पहले अपना स्टेट देखना है ई काउंसलिंग को फिल करते समय।
स्टेट में सबसे पहली प्रेफरेंस आपको देनी है होम को, और फिर उसके बाद आपने जाना है अदर स्टेट में। अदर स्टेट की प्रेफरेंस कैसे देनी है वो भी हम देखेंगे। उसके बाद आपने अपनी कैटेगरी, बहुत सारी कैटेगरी में यहाँ पर ई काउंसलिंग में आपको फिल करना होता है। देखिए, अगर आप एससी कम्युनिटी से हैं, एसटी कम्युनिटी से हैं, या ओबीसी से हैं, या डिफेंस कैटेगरी से हैं, या जनरल कैटेगरी से हैं, उस हिसाब से आपको उसी कैटेगरी के मैट्रिक में देखना है। अगर आप होम स्टेट बॉयज़ में देख रहे हैं और जनरल से हैं तो आपको इसी मैट्रिक में देखना है। अगर आप other state boys general category से हैं तो आपको इसी कैटेगरी में देखना है, दिस इज़ द जनरल. और इसी तरीके से बाकी जिस भी कैटेगरी में जो भी हों। तो आपने स्टेट वाइज सबसे पहली प्रेफरेंस देनी है भाई होम स्टेट के sainik school को। This is the first preference you should give. और उसके बाद आपने अदर स्टेट में अब कैसे प्रेफरेंस देनी है, तो आपने सीट्स देखनी है इन योर कैटेगरी। अपनी कैटेगरी में सबसे ज़्यादा सीट्स जहां एलोकेटेड है वहां आपने, तो ये अदर में स्टेट और कैटेगरी दोनों का आपने ध्यान रखना है। कुछ पेरेंट्स की यहाँ पर ये भी एक तरीके से चॉइस होती है या फिर उनकी डिज़ायर होती है कि बहुत दूर वो अपने बच्चे को नहीं भेजना चाहते। जैसे कोई उत्तराखंड का पेरेंट्स ये नहीं चाहता कि उसके बच्चे नॉर्थ ईस्ट में जा कर के पढ़ें, क्योंकि आने जाने की कुछ दिक्कतें हैं। साथ ही साथ बहुत ज़्यादा दूर यानी कि साउथ में, या कह सकते हो कि डाउन साउथ, जैसे कि तमिलनाडु और केरल या इस तरीके से इन स्टेट्स में अगर कोई sainik school है तो वहाँ वो अपने बच्चे को नहीं भेजना चाहते। वो चाहते हैं कि सबसे पहले तो अपने ही स्टेट के किसी sainik school में उस बच्चे का सिलेक्शन हो जाए, और अगर वो उत्तराखंड से है तो घोड़ाखाल एक अच्छा स्कूल माना जाता है sainik school के तौर पर। तो सबकी डिज़ायर यही होती है, न सिर्फ उत्तराखंड से बल्कि अदर स्टेट से आने वाले जो पेरेंट्स हैं उनकी भी, कि उनका बच्चा घोड़ाखाल में एडमिशन ले। तो उत्तराखंड के होने के नाते आपको घोड़ाखाल सबसे पहले भरना तो है ही, लेकिन अब जब आपकी ये भी डिज़ायर है कि बहुत दूर का स्कूल नहीं होना है, तो आपने सीट्स इन योर कैटेगरी तो देखनी है, प्लस आपने अपने नियरेस्ट स्टेट की तरफ भी रुझान करना है। जैसे मैं यहाँ पर बात करूँ तो उत्तराखंड से जो भी लोग फॉर्म भरते हैं उनके लिए नियरेस्ट स्टेट में यूपी है, हिमाचल प्रदेश है, इवन मैं ये भी कहूँगा कि आप पंजाब, हरियाणा और राजस्थान, इन स्कूल्स के थ्रू 10 स्कूल्स भरने की, इन स्टेट्स के थ्रू 10 स्कूल भरने की कोशिश कीजिए, ये नियरेस्ट है। और फिर एक ग्रुप बना लीजिए, ये एक जोन है जो आपके नियर अबाउट है। उसके बाद फिर दूसरे जोन में आ जाते हैं बिहार, झारखंड, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, इसके अलावा आपकी कई सारी ऐसी भी चॉइसेस हो सकती हैं कि मान लीजिए किसी स्टेट में आपके अपने रिलेटिव रहते हैं या फिर जहाँ जाना आपके लिए थोड़ा आसान रहता है, बहुत सारे अलग अलग लोगों की अलग अलग चॉइसेस हो सकती हैं। मैं सिर्फ आपको एक कैटेगरी वाइज ये दिखाना चाह रहा हूँ कि आपने किस तरीके से अपने sainik school की प्रेफरेंस को फिल करना है अगर आप डिस्टेंस को एक क्राइटेरिया मानते हैं तो। तो एक पहली कैटेगरी में यूपी, हिमाचल, पंजाब, हरियाणा और राजस्थान के स्कूल्स में देखें, उसमें क्या देखें, अपनी कैटेगरी में नंबर ऑफ सीट्स जिस स्टेट में ज़्यादा है उनको पहले फिल करें, जिस स्टेट में कम है उसको बाद में फिल करें। उसके बाद बाहर दूसरे स्कूल्स में आप देख सकते हैं, बिहार में, झारखंड में, मध्य प्रदेश में, छत्तीसगढ़ में, अपनी कैटेगरी में जिस स्कूल में ज़्यादा सीट्स हैं उन स्कूल्स को पहले प्रेफरेंस दें। फिर इसके बाद फिर तीसरे नंबर पे नॉर्थ ईस्ट नहीं चूज़ करना चाहते हैं तो फिर महाराष्ट्र, गुजरात और यहाँ तक कि मैं कहूँगा कि कर्नाटक। इस तरीके से मुझे लगता है अगर आप स्टेट्स को देखेंगे और अपनी नंबर ऑफ सीट्स के हिसाब से उन्हें अपनी कैटेगरी में फिल करते जाएंगे, पहले इन स्टेट्स पे गौर करें, फिर इन स्टेट्स पे गौर करें, फिर इन स्टेट्स पे गौर करें, इस लिहाज से आप टोटल टेन प्रायोरिटी sainik स्कूल्स को ज़रूर भर सकते हैं और इस तरीके से आपकी ई काउंसलिंग प्रोसेस हो सकती है। तो चलिए अभी उत्तराखंड के एक ऐसे बच्चे का एग्जाम्पल लेते हैं जो कि एक लड़का है और सिक्स्थ क्लास में एडमिशन लेना चाहता है और टू फिफ्टी या उसके आसपास उसका स्कोर है। तो मैंने कहा कि पहली प्रेफरेंस उसकी, ये तो क्लास नाइन्थ का है, अच्छा पहली प्रेफरेंस उसकी sainik school घोड़ाखाल ही होनी चाहिए। sainik school घोड़ाखाल में देखिए अगर वो जनरल कैटेगरी का है, let's take the example of general, तो जनरल कैटेगरी में होम स्टेट में आपने देखना है सोलह सीट्स हैं sainik school घोड़ाखाल में, तो एक अच्छा चांस है कि यहाँ पर उसका सिलेक्शन हो जाएगा। उसके बाद मैं जनरल कैटेगरी में सीट्स देखता हूँ twenty seven, twenty four, nineteen, twenty four, twenty two, twenty seven, twenty four, इस तरीके से आपको यहाँ पर बहुत सारी सीट्स देखने को मिल रही हैं। थर्टी वन सीट्स कपूरथला में देखने को मिल रही हैं जनरल कैटेगरी में, लेकिन ये सब कुछ होम स्टेट में है। आपने होम स्टेट में सिर्फ उत्तराखंड में आप भर सकते हैं, तो ये आपका होम है। अब आपका पूरा का पूरा फोकस शिफ्ट हो जाएगा अदर स्टेट्स में, बॉयज़ की कैटेगरी में और जनरल में। बाकी चीज़ों से आपका कोई यहाँ पर सरोकार नहीं रहने वाला है। और गर्ल्स में है तो ये भी आपसे कोई इसका सरोकार नहीं है, आपके लिए सिर्फ ये मैट्रिक यहाँ पर ध्यान देने वाली है। और यहाँ पर तेरह, बारह, नौ, बारह, दस, चौदह, बारह, सात, बारह, छः, इस तरीके से आप देख रहे हैं। तो मोबेश इसमें सबसे ज़्यादा सीट्स फोर्टीन मुझे दिख रही हैं। उसके बाद आगे की अगर मैं उसमें देखूं तो फिर से गर्ल्स वाली कैटेगरी में अभी आपको बिल्कुल ध्यान नहीं देना है, जब गर्ल्स भरेंगी उनके लिए है। आपने दूसरी कैटेगरी में बिल्कुल कुछ नहीं देखना है, होम स्टेट में आपका कुछ बचा नहीं, तो अब आपके लिए सिर्फ ये वाली एक मैट्रिक बचती है जिसमें आपको ध्यान देना है।
यहाँ पर ये और यहाँ पर इसी तरीके से जो भी कैटेगरी में आप हों तो आप उस कैटेगरी पर ही ध्यान दें और अदर स्टेट में अब आपको फोकस करना है। तो एक तो ये कैंसिल आउट हो गया है because ये आपने फिल कर दिया है। नाउ 14 सीट्स हमें दिख रही हैं ज़्यादातर इस वाले स्लाइड में और यहाँ वाली स्लाइड में हमें 13 सीट्स सबसे ज़्यादा दिख रही हैं। अब ज़रा पता करते हैं 14 सीट्स हैं किस स्कूल में। तो 14 सीट्स वाली जो स्कूल है एक वो रहा ये और वो रहा ये। अब इसमें देख लेते हैं ये कौन सा स्कूल है। ये बीजापुर है तो ये कर्नाटक में पड़ेगा और ये वाला जो स्कूल है इम्फाल तो ये मणिपुर में पड़ेगा। तो कर्नाटक और मणिपुर में अगर आप अपने बच्चे को भेजना चाहते हैं तो सेकंड नंबर प्रायोरिटी ये होनी चाहिए। अदरवाइज फिर next maximum number of seats thirteen है, ये अमरावती नगर में है, यानी कि तमिलनाडु में पड़ेगा जहाँ तक मुझे याद है। और फिर थर्टीन नंबर ऑफ सीट्स पड़ती हैं कपूरथला में जो कि पंजाब में पड़ेगा। तो आपके लिए फिर सेकंड प्रायोरिटी हो जाती है कपूरथला मेरे हिसाब से, अगर आप डिस्टेंस को एक क्राइटेरिया मान करके चल रहे हैं। नंबर ऑफ सीट्स यहाँ ज़्यादा है, तो ये आपने एक रफ प्रायोरिटी लिस्ट पहले तैयार कर लेनी है। आगे और देखते हैं, यहाँ पर जो मैक्सिमम नंबर ऑफ सीट्स हैं वो थर्टीन है और ये पुंगलवा में है। तो Pungalwa school other states thirteen, Pungalwa school कहाँ पड़ता है ये I think अभी मेरे थोड़ा याद नहीं आ रहा है, बट ये जो भी है I think east या नॉर्थ ईस्ट में ही पड़ेगा या फिर साउथ में ही पड़ेगा, नॉर्थ में नहीं है। तो ये आपकी प्रायोरिटी में नहीं होगा। फिर बारहवें नंबर पे कुंजपुरा है, तो ये आप फिल कर सकते हैं अगर ये आपको नॉर्थ ईस्ट जाना है या फिर अपने स्टेट से दूसरे स्टेट में नज़दीकी स्टेट देखना है, तो फिर आपके लिए थर्टीन नंबर पे कुंजपुरा भी नहीं है। बारह नंबर की सीट सतारा में है, ये महाराष्ट्र में, दैट यू कैन कंसीडर. और तेरह सीट्स तिलैया में है, ये भी आप कंसीडर कीजिए। तो इस हिसाब से अभी देखिए आपको नज़दीकी जो स्टेट्स दिख रहे हैं, यहाँ पर मैनपुरी दिख रहा है एक, जो कि नज़दीक पड़ेगा आपके, और नालंदा सेकंड शिफ्ट में आएगा, रीवा मध्य प्रदेश में है, रिवाड़ी दूसरा दिख रहा है, यहाँ पर नाइन नंबर ऑफ सीट्स हैं, यहाँ पर टेन नंबर ऑफ सीट्स हैं, तो ये आप फिल कर सकते हैं। तो सेकंड के बाद थर्ड प्रायोरिटी में आप इसको रख सकते हैं, फोर्थ प्रायोरिटी में इसको रख सकते हैं। इसी तरीके से फिर आपको अ, अगला देखना होगा, यहाँ पर अमेठी में नाइन सीट्स हैं, तो ये अपना फोर्थ प्रायोरिटी में आप रख सकते हैं, बिकॉज यूपी में आप डिस्टेंस वाइज आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। अगर आप बहुत दूर बच्चे को नहीं भेजना चाहते तो फिर इस तरीके से आपको क्राइटेरिया देना होगा। दूर भेजने का कोई झंझट नहीं है, तो सीधे सीधे आपको सिंपली नंबर ऑफ सीट्स के आधार पर भर देना है। चौदह नंबर सीट्स सेकंड, चौदह नंबर सीट्स थर्ड, फिर ये thirteen, thirteen, fourth, fifth number पे आ जाएंगे, और इस तरीके से सिक्स्थ नंबर पे ये आ जाएगा, सेवन्थ नंबर, सेवन्थ नंबर पे ये आ जाएगा, एट्थ पे ये, नाइन्थ पे ये, दस नंबर की सीट्स हैं तो फिर टेंथ नंबर पे आ जाएंगे। इस तरीके से आपको दस सीट्स वाले भरने हैं। चलिए, ये तो क्लास सिक्स्थ का था, बॉयज़ की कैटेगरी में था।
मुझे उम्मीद है आप समझ पाए होंगे कि आपने कैसे ई काउंसलिंग की प्रोसेस में स्कूल्स को सबसे पहले एक अपनी रफ कॉपी या फिर किसी कागज़ पे प्रायोरिटी वाइज देख लीजिए अपनी सीट्स के आधार पर इस मैट्रिक को देख करके। आप अगर सिक्स्थ क्लास में हैं तो ये स्कूल मैट्रिक आपके लिए ही बनाई गई है। बॉयज़ हैं, जनरल कैटेगरी में हैं, 250 प्लस मार्क्स ला रहे हैं, तो आपको पता है हमने कट ऑफ से रिलेटेड भी वीडियो बनाया था, एक्सपेक्टेड कट ऑफ डीओए की आपको यूट्यूब चैनल पे सारे के सारे वीडियोस दिख जाएंगे। थोड़ा सा यहाँ पर एक होमवर्क आपको करना पड़ेगा कि कौन सा स्कूल, जैसे अमरावती नगर तमिलनाडु में है, ठीक है, अमेठी अपना उत्तर प्रदेश में है, ये चित्तौड़गढ़ राजस्थान में है, ईस्ट सियांग नॉर्थ ईस्ट में है, घोड़ाखाल उत्तराखंड में है। तो ये कौन कौन से स्कूल कौन कौन से स्टेट्स में है, इनके बारे में आपको पता होना चाहिए। नहीं पता है तो जिस समय ई काउंसलिंग की प्रोसेस में आप स्कूल भरेंगे वहाँ पर स्टेट का नाम तो दिखा होता है, लेकिन उसी समय पे एकदम से डिसीजन ले पाना सही नहीं है। तो थोड़ा होमवर्क आपको करना पड़ेगा, इन स्कूल्स के नाम, इनकी सीट्स, इसके आधार पर कौन सा स्कूल कौन से स्टेट में है, अगर आप ये पता करके रखेंगे पहले से और अपनी एक लिस्ट दस स्कूलों की पहले से एक लिस्ट बना के रखेंगे तो ई काउंसलिंग के पोर्टल पे आपको सीधे जाकर के वन बाय वन क्लिक करते जाना है और उस क्लिक करते करते आप अपनी जो प्रोसेस है उसको बहुत आसानी से भर सकते हैं। ये कोई ज़्यादा रॉकेट साइंस इसमें नहीं है। मैं यहाँ पर फिर से चलो एक और दूसरा एग्जांपल ले लेता हूँ। मान लीजिए कि जो बच्चा है वो तमिलनाडु का ही है, ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग करता है, तो उसके लिए सबसे पहली प्रायोरिटी तो अमरावती नगर के तौर पर यही स्कूल होगा, यहाँ 19 सीट्स हैं, तो ये होम कैटेगरी में बॉय का हो गया है। चलिए बॉय का एग्जाम्पल ले लिया है, अब गर्ल्स का ले लेते हैं। यहाँ गर्ल्स पे भी थोड़ा फोकस कर लेते हैं, ठीक है। तमिलनाडु की एक लड़की क्लास सिक्स्थ में एडमिशन लेना चाहती है, अच्छे मार्क्स आए हैं 250, 260, 270 या 240 इसके आसपास उसके मार्क्स आए हैं, 230 भी मार्क्स आए हैं, तब भी वो ओबीसी कैटेगरी को बिलोंग करती है, तो उसका होम स्टेट में दो सीट्स के साथ ये स्कूल पहली प्रायोरिटी तो होगा ही होगा। अब इस गर्ल वाले कैटेगरी में आपको अदर स्टेट में ओबीसी वाले पे फोकस करना है, बाकी सब कुछ गया आपके लिए। या इसको काटने से बेहतर है कि मैं इसको ऐसे दिखा दूं, तो आपके लिए फोकस का पूरा का पूरा जो दायरा है वो इस वाले कॉलम पे सिमट जाएगा। इसी तरीके से अदर स्टेट गर्ल्स में ओबीसी, लेकिन गर्ल्स के लिए देखिए ज़्यादा चॉइस आपको दिखेंगी नहीं। कितनी नंबर ऑफ सीट्स दिख रही हैं? वन, सारी जगह। कितनी नंबर ऑफ सीट्स दिख रही हैं? वन। तो आपको जो पसंद आए आप वो स्कूल भर सकते हैं, क्योंकि कोई चॉइस भरने का यहाँ पर कोई खास मतलब है नहीं, सारे स्कूल्स में एक ही सीट है ओबीसी कैटेगरी में। तो पहला होम स्टेट भर दिया, उसके बाद साउथ में आपको जो भी सही लग रहा है, आपको कर्नाटक जाना है तो सेकंड स्टेट पे ये भर लीजिए, आपको नॉर्थ ईस्ट जाने का मन है तो आप यहाँ पर ये भर लीजिए। गर्ल्स के लिए बहुत दिक्कत नहीं है, क्लास सिक्स्थ में आप जो पसंद आ रहे हैं स्कूल उनको अपनी प्रायोरिटी से भर दीजिए। डिस्टेंस वाइज देखिए, किसी भी वाइज देखिए, ज़्यादा दिक्कत है नहीं। देखिए one one seats are only available for the OBC. अब इसी तरीके से किसी और कैटेगरी की गर्ल का अगर मैं एग्जांपल लूँ तो मान लीजिए कर्नाटक की कोई लड़की है और क्लास सिक्स्थ में उसको एडमिशन चाहिए और वो आती है एसटी कम्युनिटी से या फिर एससी कम्युनिटी से आती है मान लीजिए, तो एससी कम्युनिटी से होम में कर्नाटक में आपको मिलेगा बीजापुर स्कूल, तो आप उसको फर्स्ट प्रायोरिटी भर लीजिए। अब आपको अदर स्टेट में एससी कम्युनिटी में देखनी है सीट्स, तो one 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 सभी में है, बहुत दुविधा की कोई बात ही नहीं। यहाँ भी देख लीजिए, अब इस वाली मैट्रिक पे आपका ध्यान नहीं, अगर आप एससी से कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं तो आपके लिए ये वाली मैट्रिक है। तो फिर से लड़कियों के लिए मुझे लगता है सारे स्कूल एक बराबर ही हैं if they want to get into class sixth. Boys के लिए इसी तरीके से आपको देखना है आपकी कौन सी कैटेगरी है, आपका कौन सा स्टेट है। पहली प्रायोरिटी अपने स्टेट के sainik school को दीजिए, होम स्टेट एडवांटेज मिलता है। अगर नहीं आपको ये बात समझ में आ रही है तो पिछले वीडियोस हमारे ज़रूर देखिएगा, हमने वहाँ पर ई काउंसलिंग को लेकर के कम से कम दो वीडियो तो अभी तक बनाए हुए हैं। हमने हर एक स्टेज पे ई काउंसलिंग को समझाने की कोशिश नहीं की है। अगर आप एक वीडियो भी ढंग से देखेंगे तो आपको बात समझ में आ जाएगी। ये वाला वीडियो भी मैं इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि अंतिम मौके पर एक प्रॉपर गाइडेंस मिल सके आपको, इसके लिए कैसे इस स्कूल मैट्रिक का आपने अंदाज़ा लगाना है। ये स्कूल मैट्रिक नोटिफिकेशन में थी sainik school के, और अगर आप शुरू से जागरूक रहे होंगे तो आपको यहीं पर समझ में आ गया था कि कैसे आपने प्रायोरिटीज़ भरनी है। मैं यहाँ पर अब क्लास नाइन्थ की चलो बात कर लेता हूँ। क्लास नाइन्थ में मान लीजिए बॉयज़ में किसी एक स्कूल को लेते हैं, मान लीजिए हम गोपालगंज के स्कूल की बात कर रहे हैं, तो हम बिहार के एक लड़के की बात कर रहे हैं। होम में बॉयज़ में मान लीजिए कि वो है डिफेंस कैटेगरी से। अब डिफेंस कैटेगरी में आप यहाँ पर नंबर ऑफ़ सीट्स देख रहे हैं, गोपालगंज बिहार में ज़ीरो है, ठीक है। इसके अलावा फिर बिहार में आपको नालंदा स्कूल भी दिखता है, तो डिफेंस कैटेगरी में हमने आगे भी देखना होगा कि नालंदा में कौन सा, अगर कोई स्कूल छूट गया, यहाँ भी ज़ीरो है, तो अगर किसी के होम स्टेट में ज़ीरो सीट्स हैं उसकी कैटेगरी में, तो वो फिर नज़दीकी दूसरा स्कूल देखे। फिर से वही क्राइटेरिया आपका हो जाएगा कि अगर आपको डिस्टेंस वाइज देखना है कि अपने स्टेट से ज़्यादा दूर नहीं जाना है, तो फिर आपको कैटेगरी बनानी पड़ेगी अपने स्टेट से नज़दीक। अब बिहार के लोग नज़दीक में उत्तर प्रदेश जा सकते हैं, झारखंड जा सकते हैं, वेस्ट बंगाल जा सकते हैं, हो सकता है कि वो असम तक भी चले जाएं, मध्य प्रदेश जा सकते हैं। इस तरीके से आपको अपनी कैटेगरी बनानी पड़ेगी। स्टेट्स को आइडेंटिफाई कीजिए और उनके अंदर पढ़ने वाले sainik school को देखिए। फिर अपनी कैटेगरी में जो सीट्स अवेलेबल हैं उनके आधार पर मैक्सिमम नंबर ऑफ सीट्स जिस जगह पे अवेलेबल हैं उसको पहली प्रायोरिटी दीजिए, उसके बाद सेकंड प्रायोरिटी में उससे कम सीट्स वाले स्कूल को अपनी फिल कीजिए। तो डिफेंस कैटेगरी में चलिए बिहार में अगर इनको नहीं है तो हम इनकी देखेंगे कहीं यूपी में। यूपी का कौन सा स्कूल यहाँ पर नज़र आ रहा है हमें? झांसी में जैसे डिफेंस कैटेगरी में दो सीट्स अवेलेबल हैं, तो ठीक है।
झांसी हमें एक शॉर्ट लिस्ट किया, अभी इसको पहली प्रायोरिटी दें या नहीं उसको देख लेते हैं। बट झांसी में डिफेंस कैटेगरी में अच्छा, इम्फाल में, झांसी में भी ज़ीरो ही है, तो झांसी भी नहीं हो पाएगा। अगर हम इसके बाद अमेठी की बात करें तो डिफेंस कैटेगरी में यहाँ पर अमेठी में, लेकिन ये होम नहीं है, सॉरी सॉरी अदर स्टेट्स है, तो अदर स्टेट में अमेठी में आपको डिफेंस कैटेगरी में एक सीट दिखती है, और झांसी में भी अदर स्टेट में आपको जाना पड़ेगा, लेकिन ज़ीरो सीट्स हैं तो यहाँ नहीं हो पाएगा। तो एक सीट है अमेठी में जो कि यूपी में है। इसके बाद फिर आगे आपको और मध्य प्रदेश या किसी और जगह के स्कूल या गोलपारा या फिर झांसी हो गया है, कालीकरी हो गया है, कपूरथला है, यहाँ तो नहीं है दिख रहे हैं कोई नज़दीकी स्कूल, कोडागू, कुंजपुरा, मैनपुरी, मैनपुरी में आ, ये तो होम स्टेट हुआ मैनपुरी में, और इसमें डिफेंस में एक सीट है, नहीं होम नहीं हुआ, अदर हुआ। बिहार के बच्चे के लिए मैनपुरी का जो स्कूल है वो अदर है और डिफेंस में यहाँ भी ज़ीरो सीट्स हैं। तो देख रहे हैं आप इस तरीके से आपको ये स्कूल्स तो डायरेक्टली ही निगलेक्ट कर देने हैं। अब डिफेंस कैटेगरी में ज़्यादा सीट्स कहाँ है मैं उस हिसाब से देखूंगा, because distance wise अब इसमें देखने का कोई पर्पज़ नहीं रह गया, because आपको फिर फिल नहीं कर पाएंगे आप अगर आप डिस्टेंस को भी अपनी प्रायोरिटी बनाएंगे तो। मैं बात कर रहा हूँ बिहार के एक बच्चे की जिसकी डिफेंस कैटेगरी है, उसको होम में तो कोई भी सीट्स अवेलेबल नहीं दिख रही है, लेकिन यहाँ पर दो सीट्स, दो सीट्स, दो सीट्स या तीन सीट्स मिल रही हैं कपूरथला में, तो ये ज़रूर फील करना चाहिए। अदर स्टेट्स डिफेंस कैटेगरी में दो और एक ही सीट है, तो सब में दो और एक सीट है, तो दो स्टेट दो सीट्स वाले पहले आइडेंटिफाई कर दीजिए, एक ये है, एक ये है, एक ये है, this is this one and this one. तो ये कौन कौन से स्कूल हैं? एक अमरावती नगरम में है, एक छत चंद्रापुर में है, एक चित्तौड़गढ़ में है, एक घोड़ाखाल में है, एक गोलपारा में है, और उसके बाद एक स्कूल है काजाकूटम में। कितने बचे? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, सात स्कूल यहाँ हो चुके हैं, सॉरी। फिर डिफेंस कैटेगरी में एक ये आठ, नौ, सिर्फ नौ स्कूल हो पा रहे देखिए जहाँ दो दो सीट्स हैं। अब उसको एक सीट्स वाले पर ही कहीं ना कहीं फिट अपने को करना पड़ेगा, और एक सीट में अब आप कोई भी स्कूल चूज कीजिए जो आपको लगता है आपका नज़दीकी है या फिर जहाँ चांसेस हैं ज़्यादा आपके एडमिशन होने के। तो इस तरीके से ई काउंसलिंग की प्रोसेस में इस मैट्रिक का आपने अनुभव करना है, इस मैट्रिक को आपने एनालाइज करना है। दिखने में ही मैट्रिक बहुत बड़ी लग रही है, लेकिन आपको कहाँ फोकस करना है ये आपको पता चल चुका होगा। आपको अपनी कैटेगरी में होम में सबसे पहले तो आप देख लीजिए आपके स्टेट के कौन कौन से sainik school हैं। अगर कोई एक ही sainik school है तो डायरेक्टली उस पर देखिए और उसको तो फिल कर ही दीजिए, if there are any seats in that Sainik school. जैसे कि अभी वाले एग्जांपल में ज़ीरो सीट्स थी बिहार में, तो फिर वो कुछ फिल नहीं कर पाएगा होम स्टेट वाला, उसे अदर स्टेट ही जाना पड़ेगा। तो अपनी कैटेगरी में अदर स्टेट में देखिए और ध्यान दीजिएगा, आप होम स्टेट में मत देखिएगा सीट्स, क्योंकि कंफ्यूजन हो सकता है। पहले ही होम स्टेट स्टेट में सीट्स देख लीजिए। उसके बाद अदर स्टेट्स में जब भी आप घुसते हैं तो अदर स्टेट्स में सिर्फ अपनी कैटेगरी को एक तरीके से फोकस पे रख लीजिए और फिर इस मैट्रिक का अनुभव करके एक रफ टेन स्कूल्स की लिस्ट बना लीजिए और फिर ई काउंसलिंग के प्रोसेस में जैसे ही आप साइन इन करके फिल करने की प्रक्रिया शुरू करेंगे, एक के बाद एक स्कूल के नाम आप खुद ही भर लेंगे। ये होमवर्क करके अगर आप प्रोसेस में उतरेंगे, फिर वेबसाइट खोलेंगे, तब आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा काम करना, क्योंकि आपने जो ज़्यादा बड़ा टास्क था वो सबसे पहले ही कर दिया था। यहाँ पर नाइन्थ क्लास के लिए मैं फिर से बता दूँ, this is the ninth class, और नाइन्थ क्लास के लिए मैं बता दूँ गर्ल्स के लिए बहुत ज़्यादा डिसएडवांटेज या कहें कि बहुत कम चॉइसेस हैं। अब अगर मैं किसी एसटी कम्युनिटी की लड़की पे फोकस करके देखूं और मान लीजिए कि वो उड़ीसा से आती है, तो भुवनेश्वर में उसको एसटी कम्युनिटी में होम स्टेट देखना है और भुवनेश्वर वाला जो स्कूल है वो है ये। तो यहाँ पर जा कर के अगर मैं देखूँ तो ज़ीरो सीट्स हैं। उसके बाद एसटी कम्युनिटी में होम के बाद अदर में अगर मैं जाऊँ तो यहाँ पर एक स्कूल, दो, तीन, चार, पाँच, कोई ऑप्शन नहीं है। एसटी कम्युनिटी में नाइन्थ क्लास में गर्ल्स के पास वो दस स्कूल भी नहीं भर सकते, फाइव स्कूल्स की लिस्ट वो दे सकते हैं जहाँ पर कि एडमिशन हो सकता है। अब क्योंकि ये टेंटेटिव है और सिर्फ पाँच ही स्कूल आप भर सकते हो, तो नेक्स्ट फाइव भी भर दीजिए। अगर ज़ीरो भी सीट्स हैं तो अपनी प्रायोरिटी के कोई भी स्कूल भर दीजिए। हो सकता है लास्ट मोमेंट में किसी स्कूल में कोई वैकेंसी क्रिएट हो जाए तो आपका वहाँ पर एक लक फैक्टर भी लग सकता है। यहाँ पर नाइन्थ क्लास में गर्ल्स के लिए मैं कह रहा हूँ कितनी कम चॉइसेस हैं, वो दस के दस स्कूल भी नहीं भर पाएंगे, वो सिर्फ पाँच स्कूल्स में ही अपनी प्रायोरिटी दे पाएंगी। और ऐसा नहीं है कि आपको दस के दस स्कूल भरने हैं, लेकिन क्योंकि नंबर ऑफ चॉइसेस दस हैं तो क्यों ना आप सारे के सारे चॉइसेस को फिल कीजिए ताकि आपका किसी ना किसी sainik school में एडमिशन तो हो। अगर आप सिर्फ दो या तीन चॉइसेस भरते हैं तो आपको फिर मजबूरन या तो उनमें ही एडमिशन लेना पड़ेगा इफ़ यू आर एलिजिबल, नहीं तो फिर आपको राउंड टू, राउंड थ्री या फिर उन प्रोसेस से गुजरना पड़ेगा। जब कोई सीट छोड़ देगा कोई तो उसके बाद ही आपको सीट मिल पाएंगी। मुझे उम्मीद है कि ये जो एक्सटेंशन ऑफ डेट है, यानी कि थर्टी फर्स्ट मार्च तक की ये जो डेट एक्सटेंड हो गई है, और उसके बाद जो ये ई काउंसलिंग की प्रक्रिया में अब जो समय मिला है आपको, उसका आप सही से सदुपयोग कर पाएंगे। आप इस फॉर्म को फिल करने को भी समझ पाए होंगे और if there is any other query for you कि आप अगर इसमें भी फिर से कोई दिक्कत का सामना करते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर हमें बता दीजिए। तो उम्मीद करता हूँ ये इन्फॉर्मेशन आपके काम की रही होगी और ऑल द बेस्ट. आप इस प्रोसेस को ठीक से अभी से फिल करें और दोबारा जो बारीकियां हैं उन पर ध्यान दीजिए, ज़रूर आपको ई काउंसलिंग की प्रक्रिया बहुत आसान लगेगी। तो ऑन दैट नोट आज के वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और फिर मिलेंगे किसी अगले इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। Till then all the best and take care, bye bye.